बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब व्यूअर्स? उम्मीद है सब अपने अपने घरों में खुश खुर्रम होंगे। आज हम अपने किचन में बना रहे हैं मज़ेदार और चटपटे काले चने। आप इस रेसिपी को मेरी Ramadan में ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक दीजिएगा मुझे। काले चने बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो नोट डाउन कर लेते हैं। ये मैंने काले चने लिए हैं और इनको ओवरनाइट भिगो दिया था मैंने। सोडा डालकर पानी में, खाने का सोडा डाला था मैंने और फिर इनको सुबह बॉईल कर लिया। वन टेबल स्पून भरकर मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ली है। वन टीस्पून जो बाज़ार का चाट मसाला होता है वो लिया है मैंने। वन टेबल स्पून भरकर मैंने ये घर का बना हुआ चाट मसाला है जो हम दही बड़े और छोले में इस्तेमाल करते हैं, वो है ये वन टेबल स्पून। इसकी रेसिपी भी मैं आपको जल्दी बताऊंगी। पंद्रह से बीस मैंने कड़ी पत्ते लिए हैं। वन टेबल स्पून ज़ीरा है। वन टेबल स्पून सिर्फ लहसुन है, इसको मैंने अभी फ्रेशली ग्राइंड किया है। और हमें इमली के पल्प की ज़रूरत होगी, ये हम अपनी टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। एक छोटी प्याज लिए मैंने और इसको बीच में से कट करके मैंने इस तरह से छोटे पीसेस में काट लिया है। हरा धनिया है तीन से चार टेबल स्पून, एक छोटा टमाटर है उसको इस तरह से बारीक छोटा काट लिया है और चार हरी मिर्चें हैं, इसको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। पैन में मैंने एक कप ऑयल लिया है और उसके अंदर अब मैं ये सबसे पहले ज़ीरा डाल रही हूँ। ज़ीरा के साथ ही मैं ये जो आपको कड़ी पत्ते बताए थे वो भी इसमें डाल रही हूँ। इसको हम थोड़ा एक से दो मिनट देंगे। अब मैं इसके अंदर लहसुन डाल रही हूँ। लहसुन हमारा अच्छे से भुन गया है। अब इसके अंदर मैं छोले डाल रही हूँ। छोले मैंने बॉयल किए थे तो उसका सारा पानी फेंक दिया था, लेकिन उसका थोड़ा सा पानी मैंने बचा लिया था जो मैंने इसमें डाला है। अब इसके अंदर मैं ये कुटी हुई मिर्च, घर का बना हुआ चाट मसाला और बाहर का चाट मसाला दोनों डाल रही हूँ। नमक हम अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। नमक मैंने छोलों में बॉईल करते वक्त भी डाला था, इसलिए अभी मैं सिर्फ इसके अंदर हाफ़ टी स्पून और डाल रही हूँ। बाद में टेस्ट करने के बाद अगर ज़रूरत महसूस होगी तो फिर हम इसमें और ऐड कर देंगे। अब इसका पानी खुश्क होने तक हम इसको अच्छे से भून लेंगे। छोलों का सारा पानी खुश्क हो गया है। अब इसके अंदर मैं ये इमली का रस डाल रही हूँ। ये मैं पूरा नहीं डालूँगी, ये हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालेंगे।
अब इसको हम थोड़ा सा और पकाएंगे ताकि इमली का पानी जो हमने डाला है वो थोड़ा सा पक जाए। इमली डालकर हमने पका लिया है। अब इसके अंदर मैं ये प्याज डाल रही हूँ, टमाटर और हरी मिर्च और हरा धनिया थोड़ा सा बचाकर मैं सब डाल दूँगी। जो बचा रही हूँ मैं वो गार्निशिंग में यूज़ करूँगी। अब इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। प्याज, टमाटर, हरा धनिया और हरी मिर्च डालकर सिर्फ एक से दो मिनट हमें पकाना है और फिर हम इसे सर्व कर कर आपको दिखाते हैं। हमारे काले छोलों की फ़ाइनल लुक आपके सामने है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और Ramadan में इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। शुक्रिया।